नमस्कार मित्रों मैं नितीश भारदवाज आज सुबा से मुझे बहुत सारे अपने मित्र मेरे फैन्स और मीडिया के मित्र फोन करके पूछ रहे हैं कि क्या आज की कोरोना की स्थिती में इस इस आपदा में महाभारत प्रासंगिक है क्या महाभारत का कोई एक पन्ना ऐसा है कोई एक प्रिष्ठ ऐसा है जिससे हम कोई सीख ले सके तो मित्रों है वो कौन सा प्रिष्ठ है वो अध्याय है आदि पर्व के अंत में जब महाराज धितराष्ट्र पांडवों को खांडव वन देते हैं और कहते हैं जाओ अपनी नवीन शुरुवात करो अपना जो नवीन राज्ज है उसकी शुरुवात वहां से करो वहाँ बंजर धरती है और खांडव भन है खांडव वन जो आज का मेरट है उसका नाम खांडव इसलिए था कि खांड मतलब मधू स्वीट उसमें महुआ के बहुत सारे पेड थे और महुआ के पेड आप जानते हैं जब उसके फूल आते हैं तो पूरा आसमंत जो है वातावरन जो है वो मधुर मधुरता से भर जाता है यह वन इक्षुमती नदी के किनारे पर था वहाँ बहुत सारे प्राणी, पशु, पक्षी, साप, कच्छुए, मच्छी, जलाशे, सब कुछ था और उसके राजा थे राजा तक्षक, नाग राज तक्षक तो जब यह दिया, तो अरजुन और कृष्ण वहाँ चले गए और सोच रहे थे, अरजुन पूछ रहे थे कि अब क्या करें, इसको कैसे करें ये तो वन है, बंजर धर्ती है, ये वन की भूमी भी अपने को चाहिए लेकिन इसको कैसे करें, यहाँ पे कैसे हम इंद्रप्रस्त बनाएंगे तो अगनी देव उनके पास आये और उन्हेंने कहा कि मैं साथ बार प्रयास कर चुका हूँ इस वन को जलाने का और यह जो राजा तक्षक हैं जो यहां रहते हैं नागराज इनके मित्र हैं, परमित्र हैं, इंद्रदेव जब भी मैं अगनी के रूप में इसको प्रजवलित करना चाहता हूँ इंद्रदेव वरुन की वर्षा कर देते हैं और उसको आपको बुझा देते हैं तो आप मेरी मदद करें, यह मेरे लिए आवशक है करना तो अरजुन ने सोचा, मैं भी तो यही सोच रहा था कि यह जो वन है, यह जल जाए, तो मुझे और भूमी मिल जाएगी जिस पर इंद्रप्रस्त खड़ा होगा, बड़े-बड़े महल खड़े होंगे तो उन्होंने वरुन देव की आराधना की ख्रिश्न के कहने पर वरुन देव प्रसन हो गए और वरुन देव ने कहा कि क्या चाहिए उन्होंने कहा मुझे एक ऐसा धनुष्य चाहिए जिस पर बान लगाते ही, जहां मेरा बान जाना चाहिए, वही जाए एक अलोकिक दिव्य धनुष्य चाहिए फिर मुझे दो तरकश चाहिए अक्षय तरकश जिसके बान कभी खतम ही ना हो और एक ऐसा रत चाहिए जो मन के मन की गती से भी तेज दोड़े तो वरुन देव ने उनको गांडी धनुश दिया अक्षय तरकश दिये दो और वो अलौकिक रत दिया जिसको बाद में आपने महा भारत के भारती युद्ध में देखा जिसका सारथ्य किया स्वयम भगवान कृष्ण ने फिर जब ये मिला तो उन्होंने अगनी से कहा अगनी देव आप इसको भस्म कीजिए अगनी देव ने जब उसको वन को भस्म किया तब तक्षक राज महा नाग राज तक्षक महाँ पर नहीं थे वो कुरुक्षेत्र गये थे सारे पशु पक्षी उसमें से हाहाकार मच गया जलने लगे लोगों के पैर जल रहे है प्राणियों के पक्षियों के पंक जल रहे है गर्दन जल रही है आँख जल रही है बसमसात होने लगा सब कुछ पक्षी उडने लगे जैसे ही प्राणी भागने लगे पक्षी उडन अरजुन ने अक्षई तरकष से बान निकालकर उस गति से गांडीव से बान चलाये कि सब को मार दिया संगहार कर दिया पूरा सब कुछ जल गया उसमें जलाशे थे उसका पानी पानी जलाशे का पानी सूख गया कच्छुए मर गए, मचलिया मर गई, सब कुछ मर गया, पेड़ पौधे जल गए, तक्षक का बेटा अश्वसेन, मय नाम का असुर जिसके माध्यम से, जिसकी सहायता से कृष्ण जी ने मय सभा बनाई इंदरप्रस्थ में बाद में, और चार पंची इतने ही बचे, छे उसके उपर इंदरप्रस्थ खड़ा हुआ, निर्माण हुआ, लेकिन प्रतिशोद की ज्वाला में तक्षक तहक रहा था, प्रतिशोद लेना चाह रहा था रुका, भारती युद्ध खतम होने तक रुका, पांडव स्वरगा रोहन पर चले गए तब तक रुका, राजा परिक्षित बना हस्तिनापुर का, तब जाकर तक्षक ने उसे काटा, दंश किया, डंख मारा, और राजा परिक्षित मर गया अपने पिता को मरदा हुआ देख, प्रतिशोद की ज्वाला में धदक उठा, उसका बेटा जनमेजए, उसने एक ऐसा यग्या, याग्या का अरंब किया, पूरे आर्या वर्थ से, हर वन से, नईमी शारन्य, काम्यक वन, दंडकारन्य, हर वन से उसने सर्पों को एकत्रित क करके उस अगनी में यग्यके डाल दिया, मार दिया, उसको उस क्रोध को देखकर, रिशी वैशम पायन ने उसे बिठाया, और जनमेजए को महाभारत की कथा सुनाना अरंब किया, उसका प्रयोजन, कई प्रयोजन थे, जीवन यापन कैसे करना है, कलियुग में जीवन प्रतिशोद का अंत नहीं है, आज क्या हम यही नहीं कर रहे हैं, आज जहां पूरा हारत लॉकडाउन में है, सडक पर कोई नहीं है, ना कोई वाहन है, ना मनुष्य है, इकका दुक्का छोड़कर जो डंडे खा रहा है, आज देखिए, दिल्ली के बाहर, यूपी के रोड पर हर्याना की रोड पर नील गाये दिख रही है, आज आपको सांबर दिख रहे हैं, बारा सिंगा, आज आपको चीतल दिख रहे हैं, इसका अर्थ क्या है, हमने इनके वन नेस्तनाबूद करके अपने शहरों को बसाया है, और अपने राष्ट्रिय महामार्गों को बनाया आज हम यही कर रहे हैं पेडों को काट रहे हैं अनाधुन काट रहे हैं कोई पेड लगा नहीं रहा है यह रुकना चाहिए यदि यह नहीं रुका यह सीख है महाभारत की इस अध्याय की खांडववन के अध्याय की यह प्रासंगिक है आज के लिए यदि यह नहीं रुका त प्रकृति मात्र एक छोटी सी करवट लेगी बस थोड़ी सी इतनी सी बास वो रिक्टर स्केल होगा दस और जिस तरह से डाइनासॉर्स का यूग खतम हो गया समाप्त हो गया यह मानववण्श समाप्त हो जाएगा कुछ नहीं बचेगा महाभारत के इस खांडववन इस अध्याय का इस कहानी की प्रासंगिक्ता यह है कि आज हम सीख लें प्रकृति के साथ संतुलन बना के रहना सीख ले उसकी हार्मनी में जीना सीख ले पशू पक्षी प्राणी तितलियां मदुमक्खियां हर एक जीव उसके जीवन का आदर सम्मान करना सीख लें को एक्जिस्टन्स सीख लें लेट एंड लिव की भावना को सीख लें हमको विकास चाहिए है विकास किसको नहीं चाहिए हमको प्रगतशील बनना है लेकिन उसके साथ में इन सब की भी रक्षा करनी है यदि हमने ये नहीं किया इन सब की रक्षा नहीं की इनके साथ मिल जुल कर रहना नहीं सीखा तो प्रकृती सुनामी भेज देगी खूकम्प भेज देगी और बहुत अगर कुरुद्ध हो गई प्रकृती तो बस रिक्टर स्केल पर दस की एक करवट और आप और हम समापत इसके लिए आज इस लॉकडाउन में ध्यान कीजिए मेडिटेशन कीजिए अपने अंदर जहांक कर देखिए हम क्या कर सकते हैं हम कहां गलत थे और वो नया आचरण दिखाईए इस लॉकडाउन के बाद हमको नवीन भारत का निर्मान करने का ये सुनेरा अफसर है इसलिए मानिय प्रधान मंत्री जी के जो दो की वर्ड्स हैं दो सैयम और संकल्प उसके साथ में मैं जोड़ना चा रहा हूँ स्वाध्याए स्वाध्याए करना है हमको ताकि हम एक बहतर इंसान बने बहतर मनुष्य बने जो प्रेम करना जानता है जो शान्त रहना जानता है यहाँ पर आज यह जो अपने अगल बगल में शान्ती है कोई हौन नहीं बजा रहा है पैंपूं पैंपूं यह जो शान्ती है इस शान्ती से प्रेम करना सीखिए इस शान्ती को अपने रिदय में अपने मस्तिश्क में अपने रिदय में लाना सीखिए ताकि हम इसी शान्ती को लॉकडाउन के बाद अपने अगल बगल में वातावरण में प्रसारित कर सके उससे ये मनुष्यवंश शान्त होगा इसी में मनुष्यता का भला है स्वाध्याय करना है हमको ताकि हम एक बहतर इंसान बने बहतर मनुष्य बने जो प्रेम करना जानता है जो शानत रहना जानता है यहाँ पर आज यह जो अपने अगल बगल में शानती है कोई हौन नहीं बजा रहा है पैंपूं पैंपूं यह जो शानती है इस शानती से प्रेम करना सीखिए इस शानती को अपने रिदय में अपने मस्तिश्क में अपने हम इसी शान्ती को लॉकडाउन के बाद अपने अगल बगल में वातावरण में प्रसारित कर सकें। उससे ये मनुष्यवंश शान्त होगा। इसी में मनुष्यता कब भला है। इतना मैंने समझा है। ये मैं करना चाहता हूँ। और आप सबसे अपील करता हूँ, निवेदन करता हूँ, करबद्ध निवेदन करता हूँ, कि ये कीजिए। सैयम, संकल्प और स्वात्याए। नमस्कार।